देशी गाय का मूत्र डालेंगे मोतिया बिंद अपने आप गल जाएगा बिना ओपरेशन देशी गाय का मूत्र डालेंगे रेटीना आपका इव्दम दुरुस्त हो जाएगा रेटीना पे कोई भी तकलीफ हो वो मूत्र से ठीक हो जाएगा जिनको आखों में ज़्यादा पानी आता है बार बार उनका पानी आना बन दोगा जिनको आखों में खारिश होती रहती है वो खारिश ठीक होगी जिनकी आखें लाल रहती है अक्सर वो आखों का लाल लाला मी ठीक कर देगा आखों की 20 से ज़्यादा बीमारिया गाई के मूत्र से ठीक हो जाते हैं मैंने गोप मूत्र पर लगवग 20 साल के सर्च किया इतना अध्वुत है ये कि इसका वर्णन करो घंटों घंटों लगते हैं गाई के मूत्र का उप्यों का आख करिया आखों के लिए बहुत ही बढ़िया था बस इसका ध्यान ये रखना है कि गाई का मूत्र लेना वो गाई देशी होनी चाहिए और गाई गर्ववती ना हो गाई जब गर्ववती होती है उस समय का मूत्र मत लेना नहीं तो आखों में जलन हो जाएगा गाई की बच्छिया का लेना जो मा नहीं बनी उसका सबसे अच्छा है और यही गाई का मूत्र अगर कान में डालो गया आप तो कान के कई रोग ठीक करेगा जैसे कान में से अक्सर मबाद आता है पस मिकलता है कान में फोड़े फुमसी हो जाएंगे कान में से कई बार घम ऐसे अवाज आती रहती है कान की बिमारियों में भी यह कामाता है कान की बिमारियों के लिए और एक दवा अपने रसोई में है रसोई में नहीं घर में है एलोविरा एलोविरा का प्लांट अपने घर में लगा के रखो थोड़ा सा उसका पत्ता काटो उसका छील कर रस निकाल लो वो एलोविरा का रस कान में डालो तो कान की लगवग हर बीमारी में यह भी कामाता है है लो गरापरास